Welcome to go for agriculture. मेरा नाम है अभिषेक और आज के entomology के लेक्चर में हम जो टॉपिक कवर करेंगे that is stored grain pest के बारे में। अगर हम इनके बारे में बेसिक चर्चा करें या डिस्कशन करते हैं तो Stored grain pests का मतलब है कि ऐसे पेस्ट जो कि ऐसे ग्रेन पे अटैक करेंगे या फिर ऐसे ग्रेन को कंज्यूम करते हैं जो कि हमने ऑलरेडी क्या कर रखा है, हार्वेस्ट करके स्टोरेज कर रहे हो जिसका, ठीक है। सो स्टोरेज वाले पेस्ट पे जो ये स्टोरेज ग्रेन पे जो पेस्ट लगते हैं उनके बारे में आज का लेक्चर होने वाला है। इनको पढ़ना इसलिए ज़रूरी है कि अपने इंडिया में अगर हम बात करें तो पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस बहुत होते हैं। पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस कहने का मतलब क्या है, जो हम ऑलरेडी हार्वेस्टिंग कर चुके हैं जिन क्रॉप्स का, उनमें भी लॉसेस बहुत ज़्यादा होता है। अब इसका रीज़न सबसे बड़ा क्या होता है, सबसे बड़ा रीज़न जो है that is unscientific storage, ठीक है। अनसाइंटिफिक स्टोरेज कहने का मतलब क्या है कि हम हर क्रॉप को सेम तरीके से स्टोर नहीं कर सकते, हर क्रॉप को अलग अलग तरीके से, या फिर कह सकते हैं एक कैटेगरी वाले क्रॉप्स को एक तरीके से स्टोर करना पड़ता है, दूसरे कैटेगरी को दूसरे के लिए। सबके बहुत सारे फैक्टर्स हैं, एक इन्वायरमेंटल फैक्टर भी है जो डैमेज कर सकता है, दूसरे इंसेक्ट्स हैं जो कि डैमेज कर सकते हैं, हर क्रॉप के डिफरेंट इंसेक्ट्स भी हो सकते हैं, रोडेंट्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि क्रॉप को डैमेज करता है आफ्टर it's harvesting. सो अगर हम बात करें तो about 10% of the total food grains का जो लॉस है वो इनके पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेज में आता है। तो major economic loss caused by grain infesting insect is not always the actual material they consume. कहने का मतलब है कि सिर्फ इकोनॉमिक लॉस में अगर हम देखें तो सिर्फ ऐसा चीज़ नहीं है कि जो जिन्होंने जो चीज़ को कंज्यूम कर जाए उस चीज़ का ही लॉस है। Let suppose अगर अपने पास में 100 kg of अगर वीट स्टोर किया गया था तो ज़रूरी नहीं कि उन्होंने 10 kg अगर कंज्यूम कर दिया फिर वेस्ट कर दिया तो हमारा 10 kg का लॉस है, नहीं। इसके साथ साथ जो कंज्यूम हो गया यानी 90 kg तो बचा है, ये भी सेफ नहीं है, क्योंकि इनके साथ साथ में इनका क्या होता है, कंटामिनेट कर देते हैं वो ग्रेन्स को, किससे, with their excreta and make the food unfit to the human consumption, ठीक है। About 500 species of the insect has been associated with stored grain pest, sorry stored grain products, ठीक है। अब अगर हम इसमें बात करते हैं तो नियरली जो 100 स्पीसीज हैं इंसेक्ट्स पेस्ट के और store grain products causes economic losses, यानी इकोनॉमिक लॉस करने वाले अपने पास में 100 Stored grain pests हैं। अगर मूव करते हैं दूसरे सेगमेंट पे तो इंसेक्ट जो स्टोरेज इंसेक्ट पेस्ट हैं उनको बेसिकली दो ब्रॉड कैटेगरी में रखा गया है, that is the primary storage pest and second is the secondary storage pest, ठीक है। अब प्राइमरी Storage pests कहने का मतलब क्या है, डायरेक्टली वो एक्सटर्नल और internal and external feeders होते हैं, मतलब डायरेक्ट जो है उन्होंने फूड ग्रेन को कंज्यूम किया हुआ है। और सेकेंडरी Storage pests के बारे में जस्ट हम जैसे जैसे लेक्चर्स के अंदर में बढ़ेंगे उनके बारे में फिर देखते जाएंगे। सो अगर हम कॉमन बात करते हैं कि प्राइमरी Storage pests कौन से हैं, स्टोरेज ग्रेन पेस्ट कौन कौन से हैं, तो insect that damages sound grains are primary store. कहने का मतलब क्या है, जो ग्रेन्स है उनको डायरेक्ट डैमेज करने वाले। सबसे पहले मैं आपके साथ में जो डिस्कस करना चाहूँगा that is the order. अगर आप ऑर्डर देखो कि कौन से इंसेक्ट के ऑर्डर ज़्यादा डैमेज कॉज करते हैं, that is the Coleoptera, Coleoptera, Lepidoptera, Coleoptera, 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 और कहने का आप नीचे भी देखो लेपिडोप्टेरा, तो मेजरली अपने पास में दो ऑर्डर आपको ज़्यादा दिख रहे होंगे, एक है कोलेप्टेरा, ठीक है, सेकंड है लेपिडोप्टेरा, ठीक है। तो इनके जो इंसेक्ट्स होते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं क्रॉप को। एग्जाम्पल अब देखते हैं, कॉमन एग्जाम्पल है राइस वीविल। साइंटिफिक नेम आप याद कर लोगे, ये आपको जो नोट्स है वो PDF के फॉर्म में आपको ग्रुप में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। अगेन अगर हम देखें तो ग्रेन बोरर्स हैं, मॉथ्स हैं, इनको अलग अलग करके पढ़ेंगे, लेकिन अब देखिए राइस वीविल हो गया, ग्रेन बोरर हो गया, ग्रेन मॉथ्स हो गए, बीटल्स मैक्सिमम जो है वो बीटल्स हैं। अगेन स्वीट पोटैटो वीविल हो गया, वीविल हमने ऊपर में भी देखा हुआ है, राइस वीविल भी है जैसे। Potato tuber moth again moth है, बीटल है, बीटल है, मॉथ है। तो मेजर कैटेगरी जो इंसेक्ट ग्रेन पेस्ट का है वो कौन बनाता है, वीबिल्स, बोरर्स एंड मॉथ्स, ठीक है। और एक चीज़ और है that is beetles. So major ये है Stored grain pests, ठीक है, या फैमिली वगैरह भी है, टेबल है, आप कंप्लीटली इसको आप वीडियो पॉज करके भी देख सकते हो। मैं इसको नॉर्मली स्लाइड ओवर कर रहा हूँ और ये PDF आपको वैसे भी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। अच्छा, ये जो मैंने बात किया है that are examples of internal feeders, ठीक है। दूसरा है that is the external feeders. अब एक्सटर्नल फीडर में क्या क्या दिया हुआ है, again beetle, moth, moth, moth and beetle. तो आप अगर कैटेगरी से अगर देखो, एग्जाम्पल अगर आप याद करना चाहो, अगर आपको कोई सा भी बीटल याद है, कोई सा भी अगर आपको मॉथ याद है, कोई सा भी वीविल याद है, तो आप इसका सिंपल एक एग्जांपल को डाल सकते हो। जैसे मॉथ का अगर आप देखोगे तो मोस्टली जो भी आप मॉथ देखने वाले हैं वो किस कैटेगरी में गिरता है, लैपिडोप्टेरा में होता है। बीटल्स आप देखोगे तो बीटल्स किस में आते हैं, कॉलिप्टेरा के अंदर में आते हैं। वीविल्स किस में जाते हैं, सॉरी मॉथ अगेन आप देखो लैपिडोप्टेरा हो गया, ठीक है। वीविल देखो किस में आता है, कॉलिप्टेरा में आ गया। तो कहने का मतलब है कॉलिप्टेरा के अंदर में बीटल और दूसरा वीविल दोनों आता है। और मॉथ किस कैटेगरी के है, ऑर्डर क्या है, लैपिडोप्टेरा है। तो कुछ याद करने का तरीका है, आप इस तरीके से इस चीज़ को आप याद कर पाओगे, मतलब थोड़ा सा एग्जाम्पल याद करना ईजी हो जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं that is the secondary storage pest. अब सेकेंडरी Storage pests का मतलब क्या हुआ, insects that damages the broken और ऑलरेडी डैमेज्ड ग्रेन्स, ठीक है। कहने का मतलब है ऐसे इंसेक्ट्स जो कि ऑलरेडी ब्रोकन या फिर जो ऑलरेडी प्राइमरी पेस्ट ने डैमेज कर रखा है उस पर, मतलब उनको डैमेज करते हैं या फिर उन पे फीड ओवर करते हैं, that is called secondary stored grain pest या फिर Storage pests कहेंगे इनको, ठीक है। अब इसके अंदर में क्या है, saw tooth grain beetle, again beetle है, ठीक है, ऑर्डर कोलियोप्टेरा। नेक्स्ट अगर हम मूव करते हैं तो देखिए बीटल, बीटल, लाइस, पहला आपको मिला होगा यहाँ पे लाइस, ठीक है, लाइस पोस्कोप्टेरा है, ठीक है। ये थोड़ा सा नया है, अगर आप बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है भी नहीं है, आप एग्जाम्पल याद अगर कर पाओ तो ठीक है, नहीं तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट अगर बात करते हैं तो प्राइमरी Storage pests में इंटरनल फीडर्स पे पहले बात कर लेते हैं। तो इंटरनल फीडर्स में सबसे पहले अपने को पढ़ना है राइस वीविल, जिसको हम हिंदी में अगर हम बात करें तो आप इसको घून कहते हो, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन, अच्छा फैमिली तो आपको मैंने पहले ही बता दी, सॉरी ऑर्डर तो आपको पहले ही कॉलिप्टेरा बता रखा है। डिस्ट्रीब्यूशन स्टेटस के बारे में अगर हम बात करते हैं तो world wide it is found practically throughout India, ठीक है। It is the most destructive pest of stored grain. Rice weevil may be found in the paddy fields as well, यानी ये फील्ड से ही स्टार्ट, ऐसा नहीं कि Stored grain pests है तो वहाँ नहीं मिलेगा, फील्ड पे भी अवेलेबल होते हैं।
Okay, host range rice, sorghum, wheat, barley, maize, ठीक है, मैं सीरियल्स के ऊपर में है ये। ओके, मूविंग बायोनॉमिक्स, इनको देखकर कैसे पहचानना है। Full grown larva is 5 millimetre in length, ठीक है, this is the 5 millimetre. Okay, and plumpy fleshy legless creatures, ठीक है। Okay, reddish brown beetle adult is 3 mm in length, ठीक है। ओके, अच्छा ये लार्वा के बारे में बताया गया, सॉरी मैंने ये आपको एडल्ट में बता दिया, लार्वा के बारे में लिखा है 5 mm, ठीक है। जो फुली ग्रोन जो बीटल होता है adult, that is 3 mm in length with a cylindrical body and a long cylindrical curved rostrum, ठीक है। Okay, its elytra bear 4 light reddish और येलो स्पॉट्स, ठीक है। ओके, एलिट्रा मतलब समझ रहे हो ना, ये जो है विंग के बारे में बात किया जा रहा है, this is wing. Okay, ठीक है। The rice weevil breeds from April to October, ठीक है, and hibernates in winter as an adult inside cracks and crevices, यानी दरारों में रहते हैं, ठीक है, under wheat bags in the godowns. During the active season females lay about 400 eggs on the grain by making a depression and hole and a seal with a gelatinous secretion. Eggs hatch जो है वो 6 से 7 दिन में हो जाता है and the young larva bore directly into grain, यानी देखो सबसे पहले इसका डैमेज सिम्टम कहाँ पे आएगा, अपने को ग्रेन में मिलने वाला है, where the feed and grow match up to maturity. Then the pupate inside the grain, the pupal state जो है वो 6 से 14 दिनों का होता है। On emergence adult weevil cut its out of the grain and lives for about 4 to 5 months. ये सोचिए जो एडल्ट है वो 4 से 5 महीने तक जिंदा रहता है। At least generations are completed in a year, मतलब एक साल में एक जनरेशन कंप्लीट होता है। ओके, अगर डैमेज सिम्टम के बारे में अगर जाने तो that is moths, the adults and the grubs causes damage, मतलब अगर हम ध्यान दें तो बोथ, सॉरी मॉथ नहीं, बोथ एडल्ट और ग्रब्स जो छोटे फॉर्म है वो भी डैमेज कॉज करते हैं। Developing larva lives and feeds inside the grain causing irregular holes, ठीक है। ग्रेन के अंदर में अगर आप देख पाओ, मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ, ग्रेन के अंदर में इन्होंने क्या क्रिएट कर रखा है, ये होल्स क्रिएट कर देते हैं। I hope ये छोटा सा बात समझ रहे होगे आप। The weevil destroy more than what they eat, मतलब ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जितना वो खाते नहीं है उतना वो डैमेज सिम्टम कॉज करते हैं। I hope ये जो छोटा सा लेक्चर मैंने बनाया है, और भी इंसेक्ट्स हैं जो कि Stored grain pests में होंगे, जिनको हम अपकमिंग lectures में और अच्छे से कवर करने वाले हैं। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।